Hello friends, this is Siya, welcome back to my channel Study Lover Siya. आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं UPSC CDS का क्वेश्चन है ये, जो कि पूछा गया क्वेश्चन है, स्पॉटिंग एरर पे बेस्ड है ये, और 2016 के फर्स्ट एग्ज़ाम का है। इसमें हम लोग बस मात्र 10 क्वेश्चन को देखेंगे। तो पहला क्वेश्चन हमारा है, this hardly won freedom should not be lost so soon. यह मुश्किल से मिली हुई आज़ादी को हमें इतनी जल्दी नहीं खोनी चाहिए। तो यहाँ हम देखते हैं, सबसे पहले हार्डली का मतलब समझ लेते हैं। हार्डली का मतलब होता है एकदम नो, नो होता निगेटिविटी दिखाता है, और जबकि यहाँ पे क्या है, मुश्किल से मिला है, इसका मतलब कि ये नहीं है कि हार्डली यहाँ पे यूज़ होगा कि मिला ही नहीं है मुझे आज़ादी, जीते ही नहीं हम लोग आज़ादी। तो यहाँ पे हार्डली की जगह क्या आना चाहिए, हार्ड आना चाहिए, ना कि हार्डली। ओके, तो इस प्रकार से ऑप्शन नंबर ए में यहाँ पे क्या है, एरर है। फिर ऑप्शन क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं, I tried to meet the person whom you said was looking for me. मैं उस व्यक्ति से मिलने की बात की, सॉरी कोशिश की, जिसे तुमने कहा कि वो मुझे ढूंढ रहा था, कि वह मुझे क्या कर रहा था, ढूंढ रहा था। तो यहाँ पे द जो है किसी निश्चित पर्सन के बारे में बात बत, के बारे में बता रहा है, और यहाँ पे यानी इसमें कोई एरर नहीं है ऑप्शन नंबर ए में। फिर ऑप्शन नंबर बी में देखते हैं, होम you said, मुझे कुछ लग रहा है एरर यहाँ पे, फिर बी सी से भी क्लियर हो जाएगा, वाज लुकिंग फॉर मी, वो मुझे ढूंढ रहा था। वाज ये किसके लिए आया है, किसी न किसी सब्जेक्ट के लिए आया है, और वो सब्जेक्ट किस में हमें मिल सकता है, ऑप्शन नंबर बी में मिल सकता है। तो ये वाज इसी के लिए आया, हुम के लिए, और हुम क्या है, ऑब्जेक्टिव केस है, यानी एक ऑब्जेक्ट का काम करता है। और जबकि हमें चाहिए क्या, यहाँ पे सब्जेक्ट चाहिए, सब्जेक्टिव केस का काम करने वाला एक वर्ड चाहिए। तो हुम का जो सब्जेक्टिव केस होता है वो क्या होता है, हु होता है। तो यहाँ पे हुम ना होकर के क्या होना चाहिए, हुम होना चाहिए। तो इस प्रकार से यहाँ पे जो एरर है वो ऑप्शन नंबर बी में है। क्वेश्चन नंबर थर्ड देखते हैं, we looked after the thief but he was nowhere to be found. हमने चोर को देखा, मतलब यहाँ लुक्ड आफ्टर का मतलब होता है केयर करना, ख्याल रखना, देखभाल करना। और यहाँ पे जो है चोर का कोई ख्याल रखेगा क्या, नहीं ना। तो यहाँ पे क्या आना चाहिए, ढूंढने की मीनिंग आना चाहिए, यानी आफ्टर की जगह हम फॉर लगा दें तो क्या हो जाएगा, ढूंढना। तो आफ्टर की जगह क्या होना चाहिए, फॉर आना चाहिए। तो इस प्रकार से ऑप्शन नंबर ए में ही एरर है, तो क्या हो जाएगा, we looked for the thief but he was nowhere to be found. अब आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर में, I hoped that the train will arrive on time but it did not. मुझे उम्मीद थी कि ट्रेन जो है समय पर आ जाएगी, लेकिन यह नहीं आई। तो पहला अगर हम देखें ऑप्शन नंबर ये भी पास्ट में है और ये भी सी भी पास्ट में ही है, और ये क्या है, बी, ये फ्यूचर में है, फ्यूचर में है लेकिन फ्यूचर पास्ट में नहीं है। क्यों नहीं है, क्योंकि अगर हमारा रिपो तो ये एरर इसी हमारा इसी में है। क्यों, कैसे है, क्योंकि अगर रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट टेंस में होता है तो रिपोर्टेड स्पीच भी पास्ट टेंस में ही आना चाहिए। तो इस प्रकार से विल का जो पास्ट होगा ना वो क्या होगा, वुड होगा। नरेशन में हम लोग पढ़े हैं, तो क्या होगा, वुड होगा।
इस प्रकार से ऑप्शन नंबर बी में यहाँ पे एरर है। अब हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। There are belongings were lost in the fire, उसकी सभी वस्तुएँ आग में खो चुकी, यानी खो गई उसकी सारी वस्तुएँ। तो यहाँ पे जो एरर है ऑप्शन नंबर ए में ही है, और किस प्रकार से है, क्योंकि यहाँ पे वर लॉस्ट ये भी सही है, इन द फायर ये भी सही है, तो एरर किसमें है, ए में है। कैसे है, ये जो आल है, आल हमेशा किसके पहले आता है, पजेसिव एडजेक्टिव के पहले आता है। किसके पहले, पजेसिव। तो यहाँ पे किसके पहले आ जाएगा, देयर के पहले आ जाएगा, यानी यहाँ पे आना चाहिए ऑल their belongings. और अगर यहाँ पे माय आता तो क्या हो जाता, ऑल my belongings, our रहता तो all our belongings, all his belongings, all her belongings. तो ये इस प्रकार से पजेसिव केस और आल का प्रयोग किया जाता है जब उसके साथ नाउन भी आता है तो। तो इस प्रकार से एरर हमारा किसमें है, ऑप्शन नंबर ए में है। अब हम लोग देखते हैं next question, question number six, he was in the temper and refuse to discuss the matter again. वह जो है टेम्पर में था और क्या कर दिया, रिफ्यूज कर दिया, मना कर दिया मैटर को फिर से डिस्कस करने के लिए। तो यहाँ हम देखते हैं ये भी सही है और ये भी सही है, अ, क्योंकि एंड रिफ्यूज बिल्कुल सही है क्योंकि ये पास्ट में है तो ये भी पास्ट में है। और discuss the matter, to discuss यानी इन्फिनेटिव का यूज किया गया, ये भी सही है। और देख लेते हैं ऑप्शन नंबर ए में, he was in the temper. Temper यहाँ पे क्या है, एक नाउन है और वो भी किस प्रकार का नाउन है, एब्स्ट्रैक्ट नाउन है, यानी भाववाचक संज्ञा है। क्या है, भाववाचक संज्ञा। और भाववाचक संज्ञा क्या होती है, यानी ऐसे भाव जिन्हें हम क्या कर सकते हैं, बस देख सकते हैं और सॉरी ना देख सकते हैं ना टच कर सकते हैं, बल्कि क्या कर सकते हैं, फील कर सकते हैं, महसूस कर सकते हैं, वही भाववाचक संज्ञा होती है हमारी, एब्स्ट्रैक्ट नाउन होता है। तो यहाँ पे टेम्पर वही है और एब्स्ट्रैक्ट नाउन के पहले कभी भी द नहीं लगता है, यानी आर्टिकल का प्रयोग नहीं करते हैं। तो इस प्रकार से यहाँ पे क्या है, ऑप्शन नंबर ए में एरर है। जैसे कि और एब्स्ट्रैक्ट नाउन हो गया, ह्यूमैनिटी हो गया, यूनिटी हो गया, जो है ऐसे अन्य प्रकार के हो गए कई सारे वर्ड। फिर क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं, the decorations in your house are similar to his house. तो यहाँ जो डेकोरेशंस है आपके घर का, आपके घर में जो डेकोरेशन है वो उसके घर से मैच करता है, मिल रहा है। तो यहाँ हम लोग देखते हैं डेकोरेशन की कंपैरिजन किया गया है दूसरे यानी उसके घर के डेकोरेशन से। लेकिन यहाँ पे देखते हैं तो डेकोरेशन की कंपैरिजन किससे हो जा रहा है, घर का, क्योंकि यहाँ डेकोरेशन के लिए कोई वर्ड नहीं आया है। तो इस प्रकार से घर का हो जा रहा है। और इसे सही करने के लिए हम करेंगे क्या, इस डेकोरेशन के स्थान पे कोई ना कोई वर्ड लिखेंगे, क्योंकि डेकोरेशन को हम डायरेक्ट डेकोरेशन नहीं लिख सकते हैं। uh, कहने का मतलब एक सेंटेंस में डबल नहीं कर सकते। जैसे कि the decorations in your house are similar to decoration of his house या फिर इन हिज हाउस, ऐसा नहीं लिखेंगे, बल्कि लिखेंगे क्या, the decoration in your house are similar to that of his house, यानी आपके घर का डेकोरेशन उसके घर के डेकोरेशन से क्या है, समान है, यानी मिल रहा है। तो यहाँ कंपैरिजन इस प्रकार से है, डेकोरेशन के लिए हम दैट का प्रयोग कर लें यानी प्रोनाउन का। तो अब जो है इस प्रकार से ऑप्शन नंबर सी में क्या है, एरर है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Despite of the increase in air fares most people still prefer to travel by plane. मतलब एयर फेयर्स, वायुयान के भाड़ा बढ़ने के बावजूद भी बहुत से लोग, अधिकांश लोग क्या करते हैं, प्लेन से ही यात्रा करना पसंद करते हैं। तो यहाँ हम देखते हैं, पहले में देखते हैं, यहाँ डिस्पाइट दिया हो, डिस्पाइट के बावजूद इसकी मीनिंग होती है, डिस्पाइट ऑफ दे रखा है। तो डिस के बावजूद की दो मीनिंग होती है कि इन स्पाइट ऑफ होता है और एक क्या होता है, डिस्पाइट होता है। तो इन स्पाइट ऑफ के साथ हम ऑफ लगाते हैं, लेकिन डिस्पाइट के साथ कोई प्रीपोजिशन नहीं आता। तो इस प्रकार से डिस्पाइट के साथ जब यहाँ पे ऑफ आया है तो यहाँ पे क्या है, एरर है। कहीं भी डिस्पाइट आता है तो उसके साथ ऑफ कभी नहीं आएगा। ओके, तो अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये हमारा next question, he told the boys that if they worked hard they will surely pass. ये हम देखते हैं कि ये पास्ट टेंस में है, रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट टेंस में है, और ये क्या है, ये भी पास्ट टेंस में है, लेकिन ये पास्ट टेंस में नहीं है। ये फ्यूचर में लेकिन पास्ट में नहीं है। ये बिल्कुल चौथे क्वेश्चन की तरह है, आई होप्ड वाले की जैसे। तो यहाँ पे विल का पास्ट टेंस अगर हम करेंगे तो क्या हो जाएगा, वुड हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या आना चाहिए, वुड आना चाहिए। इस प्रकार से ऑप्शन नंबर सी में क्या है, एरर है। और इसके बाद लास्ट क्वेश्चन हमारा, I shall write to you when I shall reach Chennai. तो मैं तुम्हें लिखूंगा जब मैं चेन्नई पहुंच जाऊंगा। तो ये हमारा क्या है, कंडीशनल सेंटेंस है, यानी यदि मैं चेन्नई पहुंच गया तो मैं तुम्हें लिखूंगा। तो कंडीशनल सेंटेंस में होता क्या है, जो कंडीशन दिखाने वाले सेंटेंस होते हैं उन्हें हम किस में लिखते हैं, सिंपल प्रेजेंट टेंस में लिखते हैं। किस में लिखते हैं, सिंपल प्रेजेंट में। और जो इसका रिजल्ट मिलता है वो किस में होता है, फ्यूचर में आता है। तो यहाँ हम देखते हैं ये हमारा कंडीशनल सेंटेंस है। When, when लगा है, कैसे मुझे पता चलता है, इफ़ से पता चलता है, व्हेन से पता चलता है। और तो ये हमारा किस में होना चाहिए, सिंपल प्रेजेंट में होना चाहिए। किस में होना चाहिए, सिंपल प्रेजेंट में। तो सिंपल प्रेजेंट बनाने के लिए हम सेल को यहाँ से कट कर देते हैं तो ये क्या बन जाता है, हमारा सिंपल प्रेजेंट बन जाएगा। तो इस प्रकार से इस ऑप्शन नंबर सी में क्या है, एरर है। तो I shall write to you when I reach Chennai, और ये इसका क्या है, परिणाम है कि अगर मैं चेन्नई निकल पहुंच गया तो मेरे चेन्नई पहुंचने का परिणाम क्या होता है कि मैं तुम्हें लिखूंगा। तो ये इसका परिणाम है और परिणाम किस में निकलता है, फ्यूचर में रहता है। तो आज के लिए इतना ही। I hope कि आपको समझ में आया होगा, और जहाँ ना समझ में आए प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर मुझे बताइए। Thanks for watching my video. Thank you.